सफेद कागज पर काले अक्षरों में लिखी ये शिकायत एक सवाल है सरकार से, चुनावी सिस्टम से, जो निष्पक्ष चुनाव के लिए अपनी जी जान से काम करती है, लेकिन फिर भी सवाल के कटघरे में खड़ी है। ये शिकायत Himachal बीजेपी की तरफ से राज्य चुनाव आयोग को दी गई है, जिसमें पार्टी के प्रत्याशियों के नाम और निशान की जगह बदलने का आरोप लगाया है। अपनी शिकायत के साथ ही पार्टी ने 2 वार्डों की तस्वीरें आयोग को सौंपी है। कांग्रेस पर चुनाव को प्रभावित करने का आरोप लगाते हुए नेता प्रतिपक्ष ने जमकर अपनी भड़ास निकाली।
लेकिन सबसे हैरान करने वाला उदाहरण हमारे सामने आज प्रस्तुत हुआ है और उसने इलेक्शन कमीशन की वर्किंग पर भी बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा किया है। मैंने व्यक्तिगत रूप से इलेक्शन कमिश्नर से भी बात, उस मतदान को निष्पक्षता के साथ होने से बाधित किया है। एक उदाहरण मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। शिमला का, छोटा शिमला का हमारा वार्ड नंबर 28, भारतीय जनता पार्टी के हमारे वहां से प्रत्याशी संजीव चौहान हैं। इलेक्शन कमीशन ने जिस दिन सिंबल अलॉट किया, उन्हें कहा कि आपका सिंबल नंबर 1 पर होगा और कांग्रेस को नंबर 3 पर दिया। लेकिन आज भी अगर इलेक्शन कमीशन की साइट पर नजर मारें तो उसी तरह से है। लेकिन जब EVM वहां पर रखी गई, उसमें भारतीय जनता पार्टी का संजीव चौहान का नंबर 1 की बजाय उसका नंबर 2 कर दिया गया, दूसरे नंबर पर चुनाव चिन्ह कर दिया गया और कांग्रेस का जो तीसरे नंबर पर था उसको नंबर 1 पर कर दिया। इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण घटना हो नहीं सकती।
पार्टी प्रदेश अध्यक्ष ने भी चुनाव में धांधली के आरोप लगाते हुए कई सवाल उठाए और मतदान पेटी में हुए बदलावों को चुनावों में धांधली की पराकाष्ठा बताया।
चुनाव शिमला में चुनावी धांधली की परिकाष्ठा, ना ऐसा पहले कभी हुआ और शायद भविष्य में भी कभी ऐसा नहीं होगा। कांग्रेस सरकार ने कांग्रेस के उम्मीदवारों को धक्के से जिताने के लिए और मशीन के अंदर उनके चुनाव चिन्ह की प्लेसमेंट को बदलने का काम किया। ये नंबर 30 कंगनाधार के अंदर जो स्क्रीनशॉट चुनाव आयोग की वेबसाइट का, इसके अंदर भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार और श्रीमती रेणु चौहान तीसरे नंबर पर जो आज की डेट में 10:47 के ऊपर डाउनलोड किया है, उसमें भी भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार रेणु चौहान और कमल का फूल तीसरे नंबर पर, परंतु जब मशीन खोली तो मशीन खोलने के बाद भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवार चौथे नंबर के ऊपर। ये इससे बड़ा सरकार की, कांग्रेस पार्टी की जो धांधली है उसका कोई उदाहरण नहीं हो सकता।
इस शिकायत में जिस वार्ड का जिक्र किया गया वो छोटा शिमला शुरू से ही हॉट सीट बना हुआ है, जिसे जीतना कांग्रेस के लिए साख का सवाल है तो बीजेपी के लिए खुद को साबित करने का मौका। ऐसे में जब इस सीट पर प्रत्याशी के नाम और निशान की जगह को बदला गया तो ये शिकायती लहजा और सवाल जायज थे। यानी वोटिंग के दिन भी सियासत और आरोपों का दौर नहीं थमा। इसे कांग्रेस भले चुनावी दांव बताए, लेकिन सवाल का जवाब ढूंढना जरूरी है। Surya Samachar के लिए शिमला से अरुण उनियाल की रिपोर्ट।